याओ सत्तर तिस पे कॉटन को भी नमस्ते भारत हम बलराम किशान है बढ़वानी मध्यप्रदेश से और आप है कॉटन की फिल्ड पर महराष्ट में दिनकर पाटिल जी के खेत में हैं इन्होंने कॉटन लगाया है साड़े साथ बाई चार पर दिनकर बाई ऐसा क्या समझ में अपको आया कितना चोड़ा ग्राफ लेना कपास करता है हर साल पाज भाई पाज पर लगाता था फिर पिसले साल मैंने शेवाई पाज दिया फिर भी एक बुच्छी में गुझा तिती हो टाइट हो जाता था फिर मैंने आपका भी उड़े हो जाखा इस साल और फिर कुछ अपने को मालूम है कॉटन फार्मिंग कि शान पाट शाला देखा आपने तो इसकी सबसे मैंने और बढ़ाया तो बढ़ाने में और पोने आठ हो गया साथ साथ करना था तो पोने आठ हो गया आपका पोधा भी बर्गत के पेड़ के जैसा दिख रहा है पूरी डालियों प अगर कतार बद्ध जे डेंडू फूल फ्लावरिंग पूडियां दिख रही है कि पास से ज्यादा किसी के डाली पर पास से ज्यादा आती नहीं हूं नीचे तक भी पूरा हरा भरा है और आज की शिश्वेशन है यह बहारी ज्याज़ा पर कपास कटम हो गया है यह नीचे लास्ट में भी डेंडू कंटिनीव है अबने टॉपिंग भी करीए यहां पर यह एक टॉपिंग हुआ है यह फिर कडी ब्रांच पूरी दिखेगी यह पूरी लाइन की लाइन है एक दो तीन चार पांच छे साथ और नीचे तक हरे किसमें लाइन पूरी दिखेगी यह एक दो तीन चार पांच छे साथ नीचे की जो ब्रांच है सबसे लाष्ट ब्रांच उसमें भी पोधा खराब नहीं दिखेगा आपके पीछे गणेद हर ब्रांच एसा लगता है फोटो खीच लू क्या करूं कि आप आप चार पांच छे साथ आठ बहुत सुंदर जैसे लोगों के हां का एक पोधा आगे आओ इधर थोड़ा हाइट पता चलेगा इसमें इस प्रे में क्या किया आपने वी एम इस्प्रे का भी पालन किया है मिस्प्रे और लिया दो बार हाँ यह पूरी कतार जो दिख रही न यह पूरा एक दो तीन चार पांच छे साथ नौ दस यह एक ब्रांच में दस डेंडू है और नीचे तक है लाश तक है पूरे भारत को मैं कहना चाहूंगा सारे किसानों को सीख लो भाई अगर सीखना हो दिनकर पाटिल जी से किशान पाटसला से एस यूर च्वाइस किशान पाटसला पर कॉटन पाटसला डालोगे तो सारी रेशेपी आएगी कपास की खेती केसे करें यह दिनकर भाई ने उसमें से बहुत कुछ हद तक फालो किया है इसमें दिनकर भाई नेक्स्ट में आप कॉटन करें तो क्या कीजिए जैसे हम केला करते हैं 37 एक में अब ने तो फ्लड का किया लेकिन ड्रिप वाले जो करें उनके लिए भी है बहुत शुंदर ये आधर सग्राम घोसित करना पड़ेगा इनको किशान पाट्शाला का आधर सग्राम दिनकर भाई का गाउं जो है तो आधर सग्राम रहेगा नहीं आधर सग्राम बोल रखा है न अभी आप इतनी मेहनत करोगे तो आधर सग्राम हो गई नमस्ते जी नमस्ते ठीक हो यह तो मुझे दिनकर भाई अशा लगता है कि अब जो जलगाउं जिले से घुमने आएगा मध्यप्रदेश उनको मैं सिधा बोलूंगा आपको इधर नहीं आना है कि चोपड़ा तेसिल में अडावत के पास चले जाओ सिधे दिनकर भाई के खेते उनके गाउं में तो एक प्लोट तो है नहीं ना पूरा गाउं ही अब आप आधर से ग्राम बन रहा है कि शान पाट साला के साथ साथ बहुत अच्छा है न कोई पोधा खराब है न काला पीला है न डंपिंग है पानी सब जा रहा है हर चीज देखने मिलेगा हर चीज देखने मिलेगा फश्ट सेकंड केला पपीता कॉटन सब देखने को मिलेगा अधर ऑक्सिजेन पार्क भी देखने को मिलेगा वही तो मैं बोल रहा हूं कि शान पाट साला के लिए आदर सग्राम होगे अपना इस जो कि एक दम बरकरार रहे हैं ज्यादा नहीं पास में जाना है यह इसमें भूड बन गया तो वह थोड़ा सा खुस्बू ज्यादा देता है अहां वह दिक्कत करेगा और यह चीज अच्छी है और यह क्या किया है बजाज पेशन को आपने तो ट्रेक्टर बना दिया है का इनोवेशन देखो यह इसका इंजं गाया वे यहां पर Uhr यह के मीट्र ट्रेक्टर कोलफ बना लिया है बजा इपजीर का और यह पीछे इनजर ने है ओपर प्ैट्र्ル की टंग्वा감을 लोहेalta के विल सबtoire पर एक ब्ञट्सर इस ने इकदम घुड़ मूद आए सब फण किसान ने इतना एक्टिव रहना ही चाहिए कि अपने खुद के काम की चीजों को खुद ही कर ले इतना सा क्यवल कर लिया तो हो गया काम अईसा लगता है हमेश्या कि कुछ नया नया शीकते रहो सीखते रहने के चक्कर में आप कर्जा मुक्तु हो अच्छी बात है आप किजान पाट साला के साथ आए एकदम बढ़िया लगा हाँ एकदम ठीक है कोटन खेती सिखना हो ऑक्षिएन पार्क देखना हो केला खेती सेवंटी थर्टी एक्सपोर्ट फार्मिंग देखना हो रेवा प्लस और रेवा से मुलागात करनी हो एक ही स्टेशन है गनेस भई मराटी मानूस चांगला आ है और आदर सग्राम जलगाओं चोपडा तहसील अडावत के पास वडगाओं बुद्रुक थेंक यू